एफएनओ के नए रूल्स क्या है? क्या आप एफएनओ नहीं कर पाएँगे? क्या एफएनओ बंद हो रहा है? आपने शायद कल ये भी कहीं पे व्हाट्सएप में इधर उधर से पढ़ा होगा कि SEBI कह रहा है कि अब एफएनओ trading करने के लिए इंडिविजुअल्स को 40 लाख रुपए का आईटीआर दिखाना होगा, that is income tax return. अगर आपके पास भी ये सब न्यूज़ पहुँचे हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में यस लिख दीजिए और फिर हम बात करते हैं कि क्या नए रूल्स हैं और किस तरह से एफएनओ पे इनका इम्पैक्ट होने वाला है। नमस्कार, मेरा नाम है सी amit पोपट। पिछले 12 सालों से trading कर रहा हूँ, 12 सालों से इस इंडस्ट्री को देख रहा हूँ और बहुत सारे चेंजेस, लेवरेज, बहुत कुछ चेंज हुआ है पिछले 12 सालों के अंदर। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ कि पिछले कई महीनों से जब से SEBI की एक्सपर्ट कमेटी की रिकमेंडेशन आई थी कि you know margin बढ़ा दो, एक्सपायरीज कम कर दो, एक्सपायरीज कम कर दो, और you know सात रिकमेंडेशन SEBI की मैनेजमेंट एक्सपर्ट कमेटी ने दी थी। उसके बाद SEBI ने अगस्त के अंदर एक कंसल्टेशन पेपर रिलीज किया जिसके अंदर पब्लिक के कमेंट्स इनवाइट किए और कल का दिन 30 सितंबर 2024 का दिन सबसे इंपॉर्टेंट दिन था एफएनओ ट्रेडर्स के लिए, जब SEBI इसके बारे में कुछ कड़े रूल्स लाए, ऐसी आशंका थी। इस न्यूज के चलते कि एफएनओ में कुछ बड़ा rule आएगा, कुछ ना कुछ बड़ी चीजें होने वाली है, इन सब के चलते कल सुबह से हमारे इंडियन मार्केट्स नेगेटिव थे, सारे इंडाइसेस फॉल हुए। banknifty साढ़े आठ सौ पॉइंट फॉल हुआ, सेंसेक्स फॉल हुआ, फिन निफ्टी चार सौ पॉइंट फॉल हो गया, एवरीथिंग फेल कि कुछ तो कुछ SEBI एफएनओ के बारे में लाएगा। मगर दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, कल SEBI की जो बोर्ड मीटिंग हुई है उसमें एफएनओ डिस्कस ही नहीं हुआ है। I repeat that, जो सबसे बड़ा मुद्दा था वो डिस्कस ही नहीं हुआ है। SEBI फिलहाल कोई SEBI रूल्स को, एफएनओ रूल्स को चेंज नहीं कर रही है, ना कोई एक्सपायरी कम हो रहा है, ना कोई मार्जिन बढ़ रहा है, ना 40 लाख का आईटीआर मांग रहा है, ये सब कुछ अफवाहें हैं। और अगर आपको ध्यान है तो मैंने 2 महीने पहले जब एक्सपर्ट कमेटी की रिकमेंडेशन आई, मार्केट में हाहाकार मच गया था कि अभी तो एफएनओ बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तभी भी मैंने यूट्यूब के अंदर एक लाइव किया था कि अभी बड़ा लंबा प्रोसेस है, ये एक्सपर्ट कमेटी की रिकमेंडेशन है, वो एक्सेप्ट होती है नहीं होती है, उसके ऊपर, अ, you know consultation paper draft होता है, कंसल्टेशन पेपर के बाद SEBI बोर्ड में जाता है, बोर्ड के बाद डायरेक्टर्स का you know approval या रिजेक्शन लिया जाता है और उसके बाद एक तारीख के बाद रूल्स इंप्लीमेंट होते हैं। ऐसा लाइव मैंने तभी भी किया हुआ था। तो आज के दिन फर्स्ट अक्टूबर को मैं आपको बता रहा हूं, कोई भी नया एफएनओ rule नहीं आया है, जैसे पहले चल रहा था सब कुछ वैसे ही चलने वाला है। आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आप बस अपने स्किल्स बढ़ाएं, इस बारे में सोचें कि कैसे Options Trading में प्रॉफिटेबल बना जा सके, किस तरह से जो अपॉर्चुनिटीज मार्केट आपको दे रहा है उसको कैपिटलाइज करा जाए, तो आप डेफिनेटली अच्छा काम कर पाओगे। So thank you so much for watching this video. God bless you and be profitable. Thank you so much.